आपकी pregnancy ना रुकने का एक मेन रीज़न हो सकता है कि यहाँ पर आपका अंडा और आपके हस्बैंड का सेल मिल ही नहीं रहा है। तो यहाँ पर आप कितनी भी ट्रीटमेंट ले लो, आपका अंडा कितना भी अच्छा बना हो, हस्बैंड के जो वहाँ पर रिपोर्ट्स है वो कितने भी अच्छे हो, फेलोपियन ट्यूब्स भी खुली हो, यानी कि आप ट्रीटमेंट लिए जा रहे हो, रिपोर्ट सारे करवाते जा रहे हो, सब कुछ कर रहे हो, अच्छे टाइम पे रिलेशन रख रहे हो, लेकिन फिर भी pregnancy नहीं रुक रही है। तो यहाँ पर मेन रीज़न होता है कि आपका अंडा और आपके हस्बैंड का सेल मिल ही नहीं रहा है, जिसके चलते वहाँ पर आपकी यूरिन pregnancy टेस्ट पॉजिटिव कभी नहीं आई है। और आप यदि चाहते हैं कि आपकी यूपीटी जल्दी से पॉजिटिव आ जाए तो उसके लिए क्या करना है, बहुत ही सिंपल चीज़ है, आपका अंडा और आपके हस्बैंड का सेल मिल जाए इस तरह से आपको थोड़ी सी मेहनत करनी है। और यहाँ पर ऐसे क्या रीज़न हो सकते हैं जिसकी वजह से वो दोनों मिल नहीं पाते हैं, बाकी सब ठीक है तो उसको मिलने में क्या दिक्कत आती है। मेन तीन रीज़न होते हैं, यदि वो तीन में से एक भी आपके अंदर है तो यहाँ पर pregnancy रुकने में दिक्कत आ सकती है आपकी। और उसको ठीक कैसे करना है, वो क्या रीज़न है और किस वजह से ये सब हो जाता है आपकी बॉडी में, वो सारी बातों की चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। वीडियो में आखिर तक जुड़े रहिएगा फ्रेंड। और दूसरा सवाल ये रहता है कि यहाँ पर रिलेशन होने के बाद सब कुछ बाहर आ जाता है तो उसकी वजह से मेरी pregnancy नहीं रुक रही है, तो क्या ये सच है? जी हाँ, ऐसा भी होता है कि यदि आपके केस में ये हो रहा है तो उसके चलते pregnancy ना रुक रही हो। तो ऐसे केस में हम क्या करें, यानी कि यदि आप भी ये सेम फील कर रहे हैं तो हमें क्या करना चाहिए जिससे आपकी ये परेशानी दूर हो जाए, इस बात की इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। आखिरी तक जुड़े रहेगा फ्रेंड। और अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किया है पहले कर लीजिए, बिल्कुल ही आप लोगों के लिए फ्री है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूले और बहुत ज़्यादा लोगों को शेयर भी कर दीजिए। तो चलिए पहले स्टार्ट करते हैं, वो कौन से तीन रीज़न है जिसके चलते वहाँ पर अंडा और आपके हस्बैंड के सेल मिल नहीं रहे हैं। यहाँ पर यदि आपका हस्बैंड का सेल ऊपर तक नहीं जा पाता, यानी कि फेलोपियन ट्यूब तक नहीं जा पाता है, उसमें सबसे पहला रोल होता है आपके यूट्रस की पोजीशन का। आपके यूट्रस की पोजीशन यदि आप सोनोग्राफी में देखेंगे तो लिखी हुई होगी एंटीवर्टेड, जो नॉर्मल पोजीशन है, यदि उस पोजीशन में यूट्रस रहता है तो जल्दी से वहाँ पर सेल ऊपर तक जा पाते हैं, अंडे से मिल जाते हैं, pregnancy रुक जाती है। तो यहाँ पर यदि आपको इन्फेक्शन हुआ है, पास्ट में कोई सर्जरी हुई है या फिर कोई और रीज़न से पेट में एडेशन हो गई, एंडोमेट्रियोसिस है, इसी हालत में वहाँ पर यूट्रस की पोजीशन चेंज हो जाती है। तो आप वहाँ पर देखेंगे रिट्रोवर्टेड यूट्रस है। रिट्रोवर्टेड यानी कि जो यूट्रस नॉर्मल इस तरह से रहता है, ये केनाल है, यहाँ पर इस तरह से यूट्रस रहता है, इसकी जगह पर ये इस तरह अंदर की तरफ चला जाता है, तो केनाल की वहाँ पर नहीं रह पाता एग्जैक्ट सामने। उस हालत में क्या होगा कि रिलेशन के बाद वहाँ पर ऊपर तक जाने में सेल्स को डिफिकल्टी होगी और pregnancy नहीं रुकेगी। तो रिट्रोवर्टेड यूट्रस हो तो क्या करे, उसकी एक बहुत ही जोरदार टिप्स हम आपको एंड में देने वाले हैं।
दूसरा, उसकी ट्रीटमेंट भी पॉसिबल है। यहाँ पर आप होम्योपैथिक मेडिसिन लेंगे तो एडेसन अंदर जो है वो वहाँ पर निकल जाएंगे, पोजीशन जो पहले थी वैसी हो जाएगी। तो एंटीवर्टेड और रिट्रोवर्टेड अपनी सोनोग्राफी में आप दे सकते हैं। यदि रिट्रोवर्टेड है तो ये डिफ़िकल्टी आपके अंदर आ सकती है, इसके चलते pregnancy नहीं रुक रही है। जो दूसरा मेन रीज़न होता है वो है bachchedani ka muh. यदि बच्चेदानी का मुँह खुला ही नहीं रहेगा तो आपके हस्बैंड के सेल्स ऊपर तक कैसे जा पाएंगे। अब ये कॉमन दूसरा सवाल होता है कि मुख कब कब खुला रहता है। तो देखो, जनरली ये पीरियड के पाँच दिन यानी कि जब फ्लो होता है आपका स्टार्ट, उस दिनों में ये मुख खुला रहता है, और जब आपका ओव्यूलेशन होता है उस टाइम पे आपका ये मुख खुला रहता है। क्यों? क्योंकि पीरियड के टाइम पे फ्लो होते हैं, उसको बाहर निकलना होता है, इसलिए वहाँ पर मुख खुला रहता है। और ओव्यूलेशन के टाइम पे बॉडी की रचना इस तरह से होती है, जो ये ओव्यूलेशन टाइम पे डिस्चार्ज होता है वो सेल्स को ऊपर तक जाने में हेल्प करता है, वो खुद वहाँ पर स्ट्रिंजी डिस्चार्ज इसीलिए रहता हो ताकि खुद वहाँ पर ऊपर तक चले जाए सेल्स, उसकी जो मोटिलिटी है वो इंक्रीज करता है। और वहाँ पर जो मुख होता है वो भी इसलिए खुला रहता है ताकि ऊपर तक इजीली जा पाए। तो इस तरह से आपकी बॉडी ही अंदर से pregnancy के लिए प्रिपेयर होती है ओव्यूलेशन टाइम पे। तो ये दो टाइम होता है वहाँ पर आपका मुख खुला रहता है। अब कोई कोई ऐसा भी होता है कि जिसको वहाँ पर ओव्यूलेशन टाइम पे अच्छे से मुख नहीं खुलता और उसकी pregnancy नहीं ठहरती। इस टाइम पे कई बार आपको डॉक्टर ने बोलते हुए सुना होगा कि सारे रिपोर्ट नॉर्मल है, इतने छः आठ महीने से ट्रीटमेंट ले रहे हैं, हम एक बार आईयूआई करके देखते हैं। तो यहाँ पर आईयूआई में और कुछ नहीं करते हैं कि जो हस्बैंड के सेल्स होते हैं उसको वो यूट्रस में एक बार इम्प्लांट कर देते हैं, वहाँ पर वो छोड़ देते हैं ताकि आगे का काम वो दोनों मिल जाएंगे, pregnancy रुक जाएगी। तो इसीलिए वहाँ पर कई बार आपको बोलते हुए सुना होगा कि यहाँ पर मुख नहीं खुल रहा है, दिक्कत आ रही है दोनों को मिलने में, तो एक बार आईयूआई ट्राई करके देख लेते हैं। तो यदि इस केस में यदि आपका मुख खुला नहीं होता है तो उसमें आपकी pregnancy रुकने में दिक्कत आ सकती है। और ये कैसे पहचाने मुख खुला है या नहीं ओव्यूलेशन टाइम पे, तो उसके लिए एक डिटेल वीडियो है, आप खुद घर पे चेक कर सकते हैं डेली फिंगर इंसर्ट करके, और वहाँ पर इतनी जगह रहती है। यदि वहाँ पर मुख खुला हो उसका मतलब है कि आपका ओव्यूलेशन हो गया है, उस टाइम पे रिलेशन रखने के आपकी pregnancy तुरंत रुक जाएगी। फॉलिकुलर स्टडी या फिर आपको किट में चेक करने की या फिर आपकी डिस्चार्ज वगैरह कोई सिम्टम भी चेक किए बगैर सिर्फ और सिर्फ मुख खुला या नहीं वो जानने से pregnancy आप रुका सकती इजीली। तीसरा रीज़न यह होता है केनाल हेल्थ। जी हाँ, ये बहुत ही अनदेखा एक जो पार्ट है pregnancy ना रुकने का जो मेन रीज़न है। यदि आपकी केनाल की हेल्थ अच्छी नहीं होगी, यानी कि आपको बार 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 डिस्चार्ज गिरता रहता है, नीचे के भाग में बर्निंग रहती है, रिलेशन टाइम पे बर्निंग या खुजली या दर्द रहता है, या रिलेशन के दूसरे दिन वहाँ पर बर्निंग या खुजली आती रहती है, इसमें से एक भी सिम्टम आपको हो या फिर रिलेशन टाइम पे वहाँ पर आपको मन ना करता हो, बहुत ज़्यादा ड्राइनेस रहती है, तो ऐसे रीज़न में वहाँ पर क्या होगा कि आपकी केनाल की हेल्थ अच्छी नहीं है, वहाँ पर इन्फेक्शन है, उसकी पीएच मेंटेन नहीं हुई है और उसके चलते आपके हस्बैंड के सेल्स वहाँ पर ही मर जाएंगे, वो ऊपर तक नहीं जा पाएंगे। तो केनाल हेल्थ अच्छी रखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो ये तीनों रीज़न यदि आपके अंदर है या नहीं है, लेकिन उसकी जो ट्रिक हम बताने वाले हैं, यदि आप वो रिलेशन टाइम पे और बाद में फॉलो कर लेंगे तीन में से कोई भी रीज़न भी शायद आपके अंदर होगा तो भी वो रीज़न दूर हो जाएगा, प्रेगनेंसी तुरंत रुक जाएगी। लेकिन दूसरा मेन क्वेश्चन ये रहता है कि यहाँ पर रिलेशन के बाद सब कुछ बाहर आ जाता है तो क्या वहाँ पर प्रेगनेंसी रुकेगी, सेल्स अंदर रहेंगे, ऊपर तक जा पाएंगे तो प्रेगनेंसी रुकेगी ना? तो ऐसे क्वेश्चन मुझे 10 में से 9 लेडी पूछती है। तो यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं रहता है। हाँ, रिलेशन के तुरंत बाद खड़े नहीं होना है, 1 घंटे तक आपको लेटे रहना है। उसके बाद भी यदि कुछ फ्लूइड जैसा बाहर आए तो वो बिल्कुल नॉर्मल है। कैनाल की रचना इस तरह से हुई है कि सब कुछ अंदर, जितना भी अंदर जाए उतना अंदर नहीं रहेगा, वरना पेट में दरिया बन जाएगा। तो इस तरह से यदि 1 घंटे बाद आप लेटे रहते हैं, उसके बाद भी कुछ बाहर आता है लिक्विड जैसा, पानी जैसा, तो वो चलेगा। यदि प्योर जो वहाँ पर हस्बैंड के पहले रिलेशन टाइम पे थे वैसे ही क्वांटिटी में, वैसे ही वहाँ पर स्ट्रक्चर में बाहर आता है तो ये एक अच्छी बात नहीं है। तो अब ऐसी हालत में हम क्या करें जहाँ पर आपको सब कुछ बाहर आने की दिक्कत है, या फिर आपकी केनाल की हेल्थ अच्छी नहीं है, या फिर आपका यूट्रस की पोजीशन ठीक नहीं है, बच्चेदानी का मुख नहीं खुल रहा है, तो ऐसे हालत में हम क्या करेंगे? तीन चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पर टिप नंबर 1 है, नहाते समय या फिर रिलेशन के पहले आपको अपना पार्ट अच्छे से क्लीन करना है। उसके लिए आप वी वॉश या कोई भी वॉश जो बाजार में मिलते हुए इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा, यदि इन्फेक्शन हुआ तो उसकी ट्रीटमेंट सिर्फ और सिर्फ वाइफ अकेले को नहीं करनी, हस्बैंड और वाइफ की एक दिन पे वहाँ पे ट्रीटमेंट होगी, दोनों का इन्फेक्शन साथ में होगा वहाँ पर दूर, तभी जाके दोनों की हेल्थ अच्छी होगी, तो आगे प्रेगनेंसी रुकने में दिक्कत नहीं आएगी। तो केनाल की हेल्थ पीएच अच्छी करने के लिए सिर्फ ये चीज़ें करनी है। बहुत ज़्यादा होम रेमेडी होती है कि पीएच बढ़ाने के लिए खाइए, पीएच कम करने के लिए फूड खाइए, ये होम रेमेडी पीएच को वहाँ पर ठीक करेगा प्रेगनेंसी, इस तरह से कुछ नहीं रहता। सिर्फ और सिर्फ वहाँ पर पर्सनल हाइजीन मेंटेन करने से आपकी पीएच बॉडी खुद मेंटेन कर लेगी, उसके लिए कोई भी फूड ज़्यादा या कम करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा रीज़न होता है कि जो हमारी पोजीशन होती है यूट्रस की, उस केस में क्या करें, चलो रिट्रोवर्टेड ही है, ट्रीटमेंट लेने के बाद भी वो रिट्रोवर्टेड ही रहती है तो क्या करें। उस टाइम पे आप अपनी जब रिलेशन रखते हो उस समय कमर के नीचे एक तकिया रख दीजिए और रिलेशन ख़त्म होने के बाद जो पास वाली दीवार होती है वहाँ पर पैर ऊपर करके 10 या 15 मिनट, मैक्सिमम 20 मिनट का सोते रहिए, उससे ज़्यादा सोने से कोई फ़ायदा नहीं है, कमर दर्द हो सकता है। तो मैक्सिमम 15 या 20 मिनट तक वहाँ पर आप सोते रहेंगे, वो यूट्रस की पोजीशन भी इस तरह से सेट हो जाएगी और सेल्स इजीली ऊपर तक चले जाएंगे, प्रेगनेंसी तुरंत रुक जाएगी। और यदि वहाँ पर बच्चेदानी का मुंह अच्छे से नहीं खुलता है तो देखो हमने जो टाइम बताया उस टाइम पे आप चेक करें, और ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ ओव्यूलेशन टाइम पे पहली बार चेक करने से आपको इजीली वहाँ पर पता चल जाएगा। पीरियड के पहले दिन से लेकर 30 डे तक वहाँ पर डेली चेक कीजिए, तो जब भी थोड़ा सा भी माइनर डिफरेंस आएगा आप उसको कैच कर पाएंगे। तो इस तरह से वहाँ पर आप मुंह खुला है या नहीं वो चेक करने से जब भी वहाँ पर आपको दिखेगा हाँ यहाँ पर इतनी उंगली मेरी इंसर्ट हो रही है, वहाँ पर जगह बनी है, उस टाइम पे रिलेशन रख दो, प्रेगनेंसी तुरंत रुक जाएगी। तो ये मेन मेन क्वेश्चन थे, और यदि इसमें से भी कुछ कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर हम इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं। Instagram पे क्यू एन ए लाइसेंसेस होते रहते हैं।
आपको जल्दी से आंसर मिल जाएंगे। और भी कोई परेशानी है जैसे पीसीओडी या सिस्ट है, एमएस ज़्यादा या कम है, या फिर आपकी ट्यूब बंद है, हस्बैंड के रिपोर्ट में दिक्कत है, होम्योपैथिक मेडिसिन की मदद से उसकी ट्रीटमेंट पॉसिबल है, बहुत ही जल्दी वहाँ पर प्रेगनेंसी रुक जाती है। यदि आप हमारी अपॉइंटमेंट बुक कराना चाहते हैं तो Telephonic appointment की सुविधा रखी है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स यानी कि वीडियो का टाइटल है उसको क्लिक करने से डिस्क्रिप्शन बॉक्स आ जाएगा, वहाँ पे WhatsApp नंबर है, उस पर इतना ही कहना मुझे अपॉइंटमेंट चाहिए, आगे मेरी टीम आपको गाइड कर देगी। और फ्रेंड बहुत ज़्यादा लोगों को वीडियो शेयर करना नहीं भूलना है। अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और अभी तक Subscribe नहीं किया तो पहले Subscribe कर लीजिए, आप लोगों के लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलो फ्रेंड फिर से जल्दी मिलेंगे नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी, बाय।